शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। कामठी के छावनी परिषद में कंटोनमेंट क्षेत्र की स्थानीय जनता, गोरा बाजार तथा पुरानी कामठी गांव के लोग और दुग्ध व्यवसायिकों ने मंगलवार की दोपहर रास्ता रोको आंदोलन किया है। Corona के चलते कामठी कंटोनमेंट के बाहर निकलने वाले सभी गेट पर विगत चार महीनों से प्रतिबंधित क्षेत्र घोषित कर बंद रखे गए। गोरा बाजार क्षेत्र के 1200 लोगों को नित्य उपयोगी सामान खरीदारी करने के लिए कामठी ही जाना पड़ता है। कामठी जाने के लिए कामठी छावनी के कंटोनमेंट गेट से ही होकर गुजरना पड़ता है। घर वापसी के लिए भी यही एकमात्र रास्ता है। यही हाल कंटोनमेंट क्षेत्र पुरानी कामठी गांव के रहने वाले लोगों का है और दुग्ध व्यवसायिकों का कहना है, इन लोगों को अत्यावश्यक चीजें लाने के लिए कामठी जाने के लिए एकमात्र एक ही दिन दिया गया। इस वजह से बाकी छह दिन लोगों को घर पर ही गुजारना पड़ रहा है। इस कारणवश लोग आर्थिक तंगी से हाल ही में नदियों को बाढ़ आने से यहाँ के स्थानीय लोगों को काफी नुकसान उठाना पड़ा। लोगों की जीवन आवश्यक वस्तुओं के अलावा उनके मवेशी, पालतू जानवर भी बाढ़ में बह गए। इन हालात में उनका जीना मुश्किल हो गया। जरूरी चीजों की आवश्यकता होने से इन लोगों को कामठी जाना जरूरी है। इसके चलते कामठी जाने वाले को रोजमर्रा की तरह छावनी परिषद प्रशासन और सैन्य प्रशासन से जाने से रोक दिया है। इससे इन लोगों का अब सब्र टूट गया। आहत होकर सुबह आठ बजे से करीब पाँच बजे तक लोग गरुड़ चौक स्थित कामठी छावनी गेट के सामने जबलपुर हाईवे पर धरना देकर बैठ गए। नागरिकों ने सैन्य प्रशासन के खिलाफ रोष व्यक्त कर नारेबाजी की। शहर में इस बात की खबर पहुंचने के बाद कामठी तहसीलदार Arvind Hinge, DCP Nilotpal, ACP Munde, police police निरीक्षक संतोष बकाल और उनका दल वहां पहुंचा। कामठी के विधायक टेकचंद सावरकर, रामटेक के विधायक आशीष जायसवाल, चंद्रशेखर बावनकुले, सुरेश भोयर, जिला परिषद विरोधी पक्ष गटनेता अनिल निधान भी यहां पर पहुंचे। प्रशासन और लोगों ने इन लोगों से बात की। छावनी परिषद सीओ ने भी नरमाई बरती और आने वाले चार दिन तक गेट खुले रखा जाएगा। इस संदर्भ में तहसीलदार अरविंद हिंगे इन्हें हस्तलिखित जानकारी दी है। इसके बाद लोगों का रोष कम हुआ। इन चार दिनों के दरमियान ब्रिगेडियर स्थानीय जनता प्रतिनिधि के उपस्थिति में गेट नियमित खोले जाने के संदर्भ में आगे की रूपरेखा तय की जाएगी। INBCN News के लिए कामठी से अरुण महाजन की रिपोर्ट।